मायापुरी न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं छाया। आइए देखते हैं बॉलीवुड की खबरें फटाफट। ससुराल में Priyanka Chopra का पहला ऑफिशियल वर्क।
पहली बार प्रियंका अपने ससुराल वालों के साथ प्रोफेशनल तौर पर नजर आई हैं। जोनस ब्रदर्स के साथ उनका पहला गाना सकर रिलीज हो चुका है। ये प्रियंका का हॉलीवुड में चौथा बड़ा काम बन गया है, क्योंकि जोनस ब्रदर्स के साथ काम करना हॉलीवुड के हर नए स्टार का सपना है। इस सॉन्ग वीडियो में प्रियंका के साथ उनके लगभग सभी ससुराल के सदस्य नजर आ रहे हैं। तीनों जोनस ब्रदर्स के साथ सोफी, उनके देवर जो जोनस की गर्लफ्रेंड सोफी टर्नर भी इस वीडियो में मस्ती करती नजर आ रही हैं। प्रियंका के अलावा निक, जो, डैनियल और सोफी ने भी इस वीडियो की क्लिपिंग अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की है। जैसा कि इस वीडियो के टाइटल से ही इसके सेंसुअस होने का पूरा अंदाजा लगाया जा सकता है, तो इसे देखने पर आप पाएंगे कि इस वीडियो में प्रियंका, सोफी और डैनियल ने जमकर मस्ती की है। इस तरह जोनस ब्रदर्स और इन लॉ सिस्टर्स ने मिलकर इस गाने को गजब बना दिया है।
आदर्श बालक है tiger Shroff।
Bollywood actor Tiger Shroff नई जनरेशन के लिए एक बड़ी इंस्पिरेशन है, क्योंकि आज हम टाइगर के रूटीन और उनकी आदतों के बारे में बात करने वाले हैं। इस लिस्ट में सबसे टॉप पर है उनका जिम लव, जिसके बारे में सभी जानते हैं। टाइगर अपने जिम रूटीन को लेकर इतने पर्टिकुलर हैं कि एक दिन अपना शेड्यूल मिस नहीं करते। टाइगर हफ्ते के दिनों के मुताबिक अपना जिम का प्लान बनाते हैं। एक्सरसाइज के अलावा टाइगर श्रॉफ अपनी डाइट को लेकर काफ़ी सतर्क रहते हैं। कहा जाता है कि टाइगर अपना डाइट प्लान सख्ती से फॉलो करते हैं, लेकिन हाँ, एक दिन वो इस मामले में थोड़ी ढील बरत लेते हैं। इस चीट डे वाले दिन वो आइसक्रीम बड़े ही शौक से खाते हैं। उन्हें आइसक्रीम खाना इतना पसंद है कि एक ही दिन में 10 स्कूप आइसक्रीम खा लेते हैं। जिम के अलावा टाइगर को डांसिंग का शौक है। वो अपने रूटीन में थोड़ा टाइम डांस के लिए भी ज़रूर निकालते हैं, तभी तो स्क्रीन पर इतने कमाल के दिखते हैं। जिम और डांस के अलावा टाइगर के पसंदीदा गेम की बात करें तो उन्हें फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है। सोशल मीडिया पर कई बार टाइगर फुटबॉल खेलते नजर भी आए हैं। अब आप ही बताइए, इतना सब कुछ करके भी अगर टाइगर फिट नहीं रहेंगे तो कौन रहेगा।
सास के बर्थडे पर सोनम ने खोला रिश्ते का राज।
सोनम ने अपनी सास प्रिया आहूजा के जन्मदिन पर एक तस्वीर इंस्टाग्राम पर शेयर की है। हालांकि सोनम मैसेज करने में लेट हो गई, लेकिन देर से ही सही उन्होंने बहुत ही प्यारा मैसेज किया है। तस्वीर में सोनम और उनकी सास ने एक दूसरे को पकड़ रखा है, जिसे देखकर समझ आ जाता है कि दोनों के बीच रिश्ता कितना गहरा है। सोनम ने कैप्शन में लिखा, हैप्पी बर्थडे मॉम, आप पूरी दुनिया में सबसे अच्छी हैं। मैं घर और खाने को याद कर रही हूँ, साथ ही आपके दुलार का तरीका, ढेर सारा प्यार। बता दें कि प्रिया आहूजा का जन्मदिन 27 फरवरी को था।
खानदानी शफाखाना पहुंची सोनाक्षी सिन्हा।
सोनाक्षी सिन्हा पिछले कुछ समय से एक फिल्म की शूटिंग कर रही हैं, जिसका फिलहाल टाइटल खानदानी शफा खाना दिया गया है। नाम जानने के बाद ये तो आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म गली मोहल्ले में चलने वाली सेक्स क्लिनिक की कहानी से जुड़ी है, जहां मर्दाना ताकत दिलाने के नाम पर भोले भाले लोगों को झांसे में लिया जाता है। फिल्म इसी विषय पर व्यंग्यात्मक कहानी होगी। जानकारी के मुताबिक इस फिल्म में सोनाक्षी सिन्हा का रोल सेक्स क्लिनिक चलाने वाली लड़की का होगा। ये फिल्म जनवरी में शुरू हो गई है और इस महीने के अंत तक इसे पूरा भी कर लिया जाएगा। जानकारी के मुताबिक सोनाक्षी का किरदार पंजाब के होशियारपुर में सेक्स क्लिनिक चलाने वाली का होगा और अनु कपूर उस दुकान के मालिक होंगे। सोनाक्षी इन दिनों इस फिल्म के बाकी कलाकारों बादशाह, वरुण शर्मा, कुलभूषण खरबंदा और नादिरा बब्बर के साथ शूट कर रही हैं।
फिल्म तख्त में लोगों का खून पिएंगी भूमि पेडनेकर।
भूमि पेडनेकर की बॉलीवुड में भले ही 3 फिल्में आई हों, लेकिन वो इंडस्ट्री में अपनी जगह बना चुकी हैं। भूमि की फिल्म सोन चिड़िया जल्द आने वाली है और आने वाले साल में उनके पास कुछ बढ़िया प्रोजेक्ट्स भी हैं। भूमि करण जौहर की फिल्म तख्त में भी दिखाई देंगी। भूमि कहती हैं, मैं भारत के सबसे अमीर परिवार का हिस्सा बनने वाली हूँ, इसलिए ये भी एक बदलाव है। भूमि ने ये भी बताया कि तख्त में वो ऐसे किरदार में नजर आएंगी जो लोगों का खून पीती है। भूमि ने अपने रोल के बारे में ज्यादा तो नहीं बताया, लेकिन हिंट दी है।
यंग स्टार सारा अली खान की बचपन की तस्वीरें।
सारा अली खान बॉलीवुड की यंग सेंसेशन बनकर सामने आ रही हैं। सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीरें आए दिन वायरल हो रही हैं। सारा अली खान की बचपन की एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें वो पिता सैफ अली खान के साथ नजर आ रही हैं। मां अमृता सिंह, पिता सैफ अली खान और भाई इब्राहिम के साथ सारा। इन दिनों सारा अली खान एक एक्ट फेस्ट में शामिल हुई। इस दौरान वो कलरफुल मैक्सी ड्रेस में नजर आई। सारा ने पिछले साल दिसंबर में रिलीज हुई फिल्म केदारनाथ से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। केदारनाथ ने बॉक्स ऑफिस पर खास कमाल नहीं किया, लेकिन इस फिल्म से सारा अली खान चमक गई। सारा अभी 25 साल की हैं। सारा के पास फिलहाल कोई बॉलीवुड प्रोजेक्ट नहीं है और वो 2019 में किसी फिल्म में नजर नहीं आएंगी।
वो भारतीय फिल्में जो ऑस्कर अवार्ड की मोहताज रहीं।
देवानंद और वहीदा रहमान की अमर प्रेम कहानी। इस फिल्म के बारे में मशहूर बॉलीवुड निर्देशक ने एक बार कहा था कि जिसने फिल्म गाइड बना ली उसे फिर कोई फिल्म बनाने की कभी ज़रूरत ही नहीं। फिल्म के क्लाइमैक्स ने दर्शकों को कई स्तर पर हैरान कर दिया था। फिल्म गरम हवा, इस फिल्म को कैफी आजमी और शमा जैदी ने लिखा था। ये फिल्म लेजेंडरी एक्टर बलराज साहनी के करियर की अंतिम फिल्म थी। इस शानदार पॉलिटिकल फिल्म को सदाबहार फिल्म इसलिए कहा जाता है क्योंकि अपनी रिलीज के 40 सालों बाद भी ये प्रासंगिक बनी हुई है। फिल्म कोर्ट, भारत की सबसे बेहतरीन फिल्मों में शुमार ये मराठी फिल्म भारत के लीगल सिस्टम पर चोट करती। ये फिल्म देश के कई समुदायों और क्लास पर प्रभाव डालने में कामयाब रही है। फिल्म नायकन, ये कहानी वरदराजन मुदालियर की जिंदगी पर आधारित थी। इसे भारत की सर्वश्रेष्ठ गैंगस्टर फिल्म के तौर पर शुमार किया जाता है। फिल्म रंग दे बसंती, वो फिल्म जिसने देश में एक पूरी जनरेशन को प्रभावित करने का काम किया था। ये फिल्म आज भी कई मायनों में प्रासंगिक बनी हुई है। फिल्म सलाम बॉम्बे, मदर इंडिया के बाद ऑस्कर की रेस में सबसे करीब पहुंची थी। मुंबई के लोअर क्लास लोगों के हालातों को बयां करती इस फिल्म को देखते हुए कई बार सोचने पर मजबूर होना पड़ता है।
फ्रांस फेस्टिवल में पहुंची स्वरा भास्कर की वेब सीरीज रसभरी।
बॉलीवुड एक्ट्रेस स्वरा भास्कर की वेब सीरीज रस भरी फ्रांस में सीरीज मैनिया इंटरनेशनल फेस्टिवल में मुकाबला करेगी। तनवीर बुकवाला निर्मित सीरीज फेस्टिवल में दिखाई जाएगी, जिसका आयोजन 22 मार्च से 30 मार्च तक होगा। ये दावा किया जा रहा है कि रस भरी शॉर्ट फॉर्म कॉम्पिटिशन में चयनित होने वाली पहली भारतीय सीरीज है। स्वरा ने एक बयान में कहा कि रस भरी जैसे शो का हिस्सा बनकर मेरे अंदर का कलाकार रोमांचित था और अब ये जानने के बाद कि हमारी सीरीज प्रतिष्ठित सीरीज मैनिया इंटरनेशनल फेस्टिवल के लिए चुनी गई है, मैं रोमांच में हूँ।
लव मैरिज करेंगी कृति सेनन।
बॉलीवुड अभिनेत्री कृति सेनन की फिल्म लुका छिपी रिलीज हो गई है। ऐसे में वो अपनी फिल्म के प्रमोशन में खूब मेहनत कर रही हैं। अपनी असल जिंदगी में लिव इन रिलेशन और शादी को लेकर हमसे हुई बातचीत में कृति साफ कहती हैं कि वो कभी भी अरेंज मैरिज नहीं करेंगी। उन्होंने तो अपनी मम्मी पापा से भी साफ कह दिया है कि वो प्रेम करने के बाद ही विवाह करेंगी।
मायापुरी न्यूज़ में इतना ही। कुछ देर में फिर हाजिर होंगे बॉलीवुड की तमाम अपडेट्स के साथ। देखते रहिए Mayapuri cut.
बॉलीवुड की अपडेट्स और गॉसिप न्यूज के लिए Mayapuri Cut सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें।